अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे और सब लोग अल्लाह पाक सबको खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जैसा कि आपको पता चल गया होगा, आजकल मैं अपनी डाइट रूटीन बता रही हूँ जिससे मेरा वेट फिफ्टी टू पे आया एटी थ्री से। चले मैं अपने आपसे अपनी जो जो मैंने अपनी मॉर्निंग आपसे ड्रिंक शेयर की थी ना, पहले मैं लंच में भी वही पहले पीती हूँ, ठीक है। एक गिलास मैं वो पीती हूँ, ठीक है, सारा दिन डिनर से पहले मैं पीती हूँ, ठीक है। और इस डाइट में आपने सबसे ज़्यादा ख्याल जिस बात का रखना है ना, वो चीनी और शुगर और ऑयल को आपने अवॉइड करना है, बिल्कुल नहीं लेना। और आपको फिफ्टीन डेज़ से डेज़ में ना अपने रिज़ल्ट मिलेंगे, ठीक है। ये मैं पीऊँगी। अगर आपको ये दालचीनी वाला पानी सूट नहीं करता तो आप लेमन वाटर भी पी सकते हैं, या ग्रीन टी भी आप आधा घंटा पहला पहले लंच से आप ले सकते हैं, या आधा घंटा बाद में, ठीक है। ये दो ऑप्शन आपने ज़रूर लेने हैं, आधा घंटा पहले या आधा घंटा बाद, ठीक है। इसके इसमें आप लेमन भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, वो आपकी चॉइस होगी। अगर आपको लेमन सूट करता है आप ले लें, अगर नहीं करता तो नहीं लें। चलें लंच में जो हमने खाना है, ये जी मैं इस साइज़ का मेरा पेड़ा होता है जिसकी मैं सीधी साइज़ रोटी बनाती हूँ। जिसने मुझे ज़्यादा भूख हो तो मैं दो इतने इतने से पेड़े लेती हूँ, वरना एक ही लेती हूँ, ठीक है। ये मैं आपको अपना जो मेरा रोटी बनाने वाला पेड़ा है उसका साइज़ दिखा रही हूँ, आपने भी इतना लेना है, ठीक है। ये थर्टी ग्राम का होता है, ठीक है। और कभी कभी मैं इससे भी कम थर्टी ग्राम के दो भी ले लेती हूँ, ठीक है। ओके। और लंच में मैं सबसे पहले आपको दिखा रही हूँ, प्रोटीन में मैं पाँच चम्मच दाल ले रही हूँ। और मैं आपको वही चीज़ें बताऊंगी जो होम में इजीली होती है, कोई चीज़ भी आपको बाहर से ना स्पेशल अपने लिए नहीं मंगवानी पड़ेगी। जो चीज़ें हमारे घर में बननी होती है मैं उन्हीं से आपको डाइट बताऊंगी कि डाइट करनी है और अपना वेट कम करना है, ठीक है। और पाँच और साथ में कार्ट में आज मैं आलू की दो टिक्कियाँ ले रही हूँ। आलू की टिक्कियाँ इजीली बन जाती है, किस तरह सब मसाले मिक्स करके, पुदीना प्याज वगैरह आलू मिक्स करके ना, इसे आपने ना घी के बगैर ना तवे पे फ्राई कर लेना, ठीक है। और पाँच चम्मच मैंने यहाँ पे लिए हैं प्रोटीन, दाल ली है, सलाद अपने अपनी मर्ज़ी से जितना चाहे चाहे प्लेट भर के लें आप ले सकते हैं, ठीक है। और टिक्कियाँ मैंने यहाँ पे तकरीबन कार्ब की तरह ही ली हैं, मैंने सिक्सटी ग्राम तकरीबन दो अंडों के जितने आलू थे उनकी टिक्कियाँ बनाई है, ठीक है। अंदर वेजिटेबल डालनी है ज़्यादा, ठीक है, इसलिए वो बहुत यमी सी बनी थी और आपने भी ज़रूर ट्राई करनी है, ठीक है। और इसके साथ ही मैं आपको बताती हूँ नेक्स्ट मेरा मील जो होता है ना, एक दिन अगर मैं वो रोज़ाना मेरी डाइट चेंज होती है, ठीक है। नेक्स्ट डे अगर मैंने सिर्फ सलाद लेना है तो उसमें प्रोटीन, ये मेरी रेसिपी है सलाद की, आप भी ये वाला इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, उससे नेक्स्ट डे अगर मैंने चावल लेने हैं, दस चम्मच मैं चावल लेती हूँ और पाँच चम्मच मैं चने लेती हूँ। चटनी वैसे ही आपको पता है सेहत के लिए कितनी अच्छी होती है, और आपने भी दस चम्मच, टेन स्पून से ज़्यादा चावल नहीं लेने अगर डाइट में, ठीक है। उससे नेक्स्ट डे अगर आपका जस्ट प्रोटीन और वेजिटेबल का मूड है, वो कार्ब मतलब रोटी चावल लेने का मूड नहीं है, तो आपके पास ये ऑप्शन है, ठीक है। उससे नेक्स्ट डे जी लड़कियों की जो सबसे ज़्यादा फेवरेट चाट, दही भल्ला चाट। इसमें मैं प्रोटीन के तौर पे जो चीज़ लेती हूँ वो दही भल्ले होते हैं, भलियाँ होती हैं जो बेसन की बनी होती है, आप स्पेशल अपने लिए भी निकलवा सकते हैं। कार्ब में मैं आलू लेती हूँ और ये फैमिली के लिए बना रही थी तो मैंने वैसे ही ना रेसिपी आपके लिए सेव कर ली और मैं सिर्फ एक प्याली लूँगी, है, ठीक है। और वेजिटेबल ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें डाइट में सबसे बेस्ट है। और ये मेरी सब्ज़ चटनी और बहुत यमी बनती है। और आप भी अगर आपको चाट का शौक़ है ना तो आप वीक में अगर डाइट में एक दिन ये ज़रूर खाएं, ठीक है। बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं इसके और बहुत यमी बनती है। हमने बोरिंग खाना नहीं खाना डाइट में कि जिससे हमारा बॉडी बोर हो जाए। हमें ऐसा खाना खाना जिसमें हमें खाने में मज़ा आए और हमारा दिल करे कि डाइट डाइट नहीं ये फुल लाइफ स्टाइल बना रहे हैं, ठीक है। और आपका वेट अगर आपका माइंड बन गया ना ये सब चीज़ें खा के कि मैं तो स्मार्ट हो रही हूँ, देख लीजिएगा आप दिनों में स्मार्ट होंगे। और ये चाट की रेसिपी है, मैंने सब वेजिटेबल लिए, ऊपर चाट मसाला डाला है बस। और चटनी के अंदर मैंने हरा धनिया पुदीना सब कुछ डाल, प्याज डाला था और एक लेमन डाल लिया था, थोड़ा सा ज़ीरा उसे ग्राइंड करके ग्रीन चटनी की मेरी बस ये रेसिपी है। उससे नेक्स्ट डे मैंने क्या किया जी, ये मैंने ली है वेजिटेबल है, और काले चने हैं, बॉयल काले चने लिए हैं, ठीक है। और मैंने अपनी रोटी ली है, ये मेरी तकरीबन फोर्टी से फिफ्टी ग्राम रोटी है और ये मैंने चटनी वाली रोटी बनाई है, ठीक है। और मतलब कि दो थर्टी थर्टी नहीं ट्वेंटी ट्वेंटी ग्राम के दो पेड़े लेके ना उसके अंदर मैंने चटनी लगाई और उसे, ये बहुत पतली रोटी है, मैं आपको दिखाती हूँ आगे अगर मैंने रेसिपी इसमें मतलब कि सेव तो की थी अगर मैंने यहाँ पे डाली, ठीक है। और ये चने, इसके ऊपर मैंने लेमन, थोड़ा सा चस्का भी तो डाइट में <laughs> होना चाहिए ना, वरना हम बहुत जल्दी बोर हो जाएंगे। <clears throat> और ये देख सकते हैं आप मेरी रोटी, मैं आपको दिखाना चाहिए थी, बहुत पतली है और और बहुत यमी है। और लंच सबसे डाइट में सबसे ज़्यादा ब्रेकफास्ट के बाद जो लंच होता है ना वो डिपेंड डिपेंड करता है कि हम कितना अच्छा लेते हैं, ठीक है। यमी होगा, हमें अच्छा मतलब मज़ा आएगा डाइट करते हुए, वरना फिर मज़ा नहीं आता। और इससे नेक्स्ट जो ऑप्शन होता है, अगर आपने कार्ब एक दिन ले रहे हैं एक दिन अवॉइड कर रहे हैं, ये जी मेरे पास चपली कबाब थे, होममेड इजीली बन जाते हैं, सबको इसकी रेसिपी भी आती है। साथ सलाद सलाद आप जितना भी ले सकते हैं ना उतना ले, ठीक है। <clears throat> सलाद तो हम परात भर के, वो कहते हैं ना बड़ा बर्तन भर के भी खाएं तो भाई खा सकते हैं। और फिर यही मतलब कि आपने अपनी डाइट में पांच चीज़ों का सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है। अपने रोज़ाना अपनी तीन दफ़ा अगर खाना खाते हैं, तीनों दफ़ा आपने प्रोटीन भी लेना है, डेयरी भी लेना है, कार्ब भी लेना है और मतलब फ़ैट और शुगर को हमने अवॉइड करना है, ठीक है। और लास्ट पे मैं गर्म पानी पीती हूँ, ठीक है।
खाना खाने के पंद्रह मिनट बाद गर्म पानी होता है खोलता हुआ, ठीक है। और लीमू कभी डाल लिया, वैसे मैं नहीं डालती, जो खाने के बाद पीते हैं ना पानी उसमें डालती। और जिस दिन मेरा मूड कुछ भी ना हो खाने का, उस दिन मैं अपनी ये वाली टी लेती हूँ। और इस टी की रेसिपी मैंने दी हुई है, आप मॉर्निंग में जो मेरी ब्रेकफास्ट रेसिपी है ना उसमें देखें, ये दूध पत्ती वाली चाय पी के भी आपका वेट दिनों में कम होगा, देख लीजिएगा, ठीक है। और थैंक यू एडवांस। <laughs> और मेरा चैनल भी लाजमी आपने सब्सक्राइब करना है, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।